दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है एम्पलीट्यूड शिफ्ट keying. ये electronics और कम्युनिकेशन का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एम्पलीट्यूड शिफ्ट keying क्या है, आज मैं आपको बिल्कुल अच्छे से समझाऊँगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपको शायद कभी आगे एम्पलीट्यूड शिफ्ट keying को दोबारा किसी वीडियो को देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो चलिए शुरू करें। एम्पलीट्यूड शिफ्ट keying क्या होती है? एम्पलीट्यूड शिफ्ट keying एक डिजिटल मॉड्यूलेशन टेक्निक है, यानी कि it is a method of digital modulation. इसका क्या मतलब है, जब हम अपने सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं, जैसे ट्रांसमीटर से रिसीवर पर हम अपने सिग्नल को जब भेजते हैं, तो उसके बीच में जब अब हमें पता है अब डिजिटल कम्युनिकेशन कर रहे हैं हम, तो यानी हमारा सिग्नल जो मैसेज सिग्नल होगा वो बाइनरी फॉर्म में होगा और असल में बिट्स जो है ट्रांसमिट नहीं होती, क्योंकि अगर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन करना है तो हमारा सिग्नल जो है एटीन्यूएट हो जाएगा एटमॉस्फेयर और बाकी सारी कंडीशंस की वजह से। तो हम क्या करते हैं, हम एक हाई फ्रीक्वेंसी कैरियर को अपने बाइनरी इनपुट सिग्नल के अकॉर्डिंग ट्रांसमिट करते हैं। तो एम्पलीट्यूड शिफ्ट keying में क्या होता है, जब हमारा इनपुट बाइनरी सिग्नल वन होता है, यानी कि जब हमारा इनपुट बाइनरी बिट वन होगी, तब हम कैरियर सिग्नल को जाने देंगे, यानी कि कैरियर को ट्रांसमिट कर देंगे। और जैसे ही हमारी इनपुट बाइनरी, जब हमारा इनपुट सिग्नल जो है बाइनरी बिट का वो जीरो हो जाएगा, यानी जैसे ही मैसेज सिग्नल जो है वो जीरो हुआ, यानी कि जो बाइनरी बिट मैसेज में आनी थी वो जीरो आई, वैसे ही हम कैरियर को रोक लेंगे, यानी हम कैरियर को नहीं भेजेंगे। तो आप समझ गए होंगे कि एम्पलीट्यूड शिफ्ट keying में हम क्या कर रहे हैं। जब हमारा इनपुट बाइनरी सिग्नल वन है या इनपुट बाइनरी सिग्नल प्रेजेंट है, यानी बिट वन आ रही है, तो हम कैरियर को ट्रांसमिट कर रहे हैं। जब हमारी इनपुट बाइनरी बिट यानी मैसेज के अकॉर्डिंग जो हमारा सिग्नल बना बाइनरी का, अगर वो जीरो है तो हम कैरियर को ट्रांसमिट नहीं करते। इसलिए हम इस एम्पलीट्यूड शिफ्ट keying को ऑन ऑफ शिफ्ट keying भी कहते हैं, क्योंकि इसमें ऑन ऑफ शिफ्ट keying से क्या मतलब है कि कैरियर कुछ टाइम के लिए ऑन है, फिर कुछ टाइम के लिए ऑफ है, फिर ऑन है ऑन है, और वो किस पर डिपेंड कर रहा है, पूरा का पूरा हमारे इनपुट मैसेज सिग्नल पर डिपेंड कर रहा है, जो कि बाइनरी फॉर्म में एनकोडेड है। अब जैसे कि अब हम waveform देखते हैं कि ए एस के की waveform कैसी होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये मैंने waveform बनाई है। इस waveform में आपको जैसे साफ साफ दिख रहा है कि हमारी बाइनरी बिट है, बाइनरी सिग्नल है जी वन जीरो वन वन, यानी कि एक इनपुट मैसेज सिग्नल है बाइनरी फॉर्म में वन जीरो वन वन। अब हमें इसे ट्रांसमिट करना है, तो हमारी वही कैरियर साइनोसोडियल कैरियर है। अब हम इसको कैसे ट्रांसमिट करेंगे, तो हम इस तरीके से ट्रांसमिट करेंगे कि जैसी हमारी इनपुट पर वन आ रही है वैसे ही देखिए कैरियर प्रेजेंट है, जैसे ही हमारी इनपुट पर जीरो हुई वैसे ही कैरियर हमने रोक लिया, यहाँ पर देखिए कैरियर एबसेंट हो गया। फिर जैसे ही इनपुट पर हमारा वन बाइनरी बिट आ रहा है वैसे ही हम कैरियर को भेज रहे हैं। तो मुझे पूरा यकीन है कि आप समझ गए होंगे कि ए एस के क्या होती है और इसकी waveform बहुत आसान है, जैसे कि आप डायग्राम में देख भी रहे हो, समझने में इसको कोई मुश्किल नहीं है।
अब इसके बाद देखते हैं कि ए एस के सिग्नल को हम कैसे जनरेट करते हैं, यानी कि ए एस के modulator. तो जो ए एस के modulator है वो कुछ भी नहीं है, एक प्रोडक्ट modulator है। प्रोडक्ट modulator क्या है? यहाँ प्रोडक्ट modulator एक बैलेंस modulator भी हो सकता है और कुछ भी हो सकता है, एक प्रोडक्ट modulator है। अब आपने मल्टीप्लिकेशन तो सबने पढ़ रखी है, तो मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है, जब कोई सिग्नल में अगर हम किसी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर जीरो आता है। ऐसे ही यहाँ पर है, जैसे ही हमारा इनपुट बाइनरी सिग्नल जीरो आ रहा है, चाहे भले हमारी कैरियर हो या ना हो, हमारी आउटपुट पे हमें जीरो ही आंसर में मिलेगा। जैसे ही हमारा इनपुट बाइनरी सिग्नल वापस से अब वन आ रहा है, अगर वन से किसी चीज़ को मल्टीप्लाई करेंगे, वन से हम कैरियर को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कैरियर ही मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैरियर मिल रही है, यहाँ पर भी कैरियर मिल रही है, यानी कि मैसेज में यहाँ पर वन सिग्नल होगा, यहाँ भी वन होगा और यहाँ जीरो होगा। तो ये था ए एस के modulator. अब ए एस के modulator को आप समझ ले कैसे होता है। जैसे हमें दो इनपुट देनी होती है प्रोडक्ट modulator को, एक देनी है हमें जो इनपुट हमारा मैसेज सिग्नल है बाइनरी फॉर्म में, और दूसरा हमें देना है कैरियर सिग्नल, जो कि साइनोसोडियल भी हो सकता है, कोसाइनोसोडियल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मतलब हमें कैरियर सिग्नल देना है प्रोडक्ट modulator को, और जो उसकी आउटपुट आएगी वो होगी ए एस के सिग्नल। मैं आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे कि ए एस के क्या होती है, ए एस के की waveform और ए एस के modulator के बारे में। अब मैं अगली वीडियो में ए एस के डी modulator के बारे में बताऊंगा, और ए एस के डी modulator भी दो तरह का होता है, कोहेरेंट और नॉन कोहेरेंट। मैं दोनों बताने की कोशिश करूंगा।
दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना।